हम प्रायद्वीपीय पठार का अध्ययन कर रहे थे। प्रायद्वीपीय पठार में हमने जो प्रायद्वीप का सामान्य परिचय है और प्रायद्वीप के जो कुछ पठारी भाग हैं उनका अध्ययन पिछले वीडियो लेक्चर में कर लिया था। अब इस वीडियो लेक्चर में हम जो प्रायद्वीपीय भारत की मुख्य पहाड़ियाँ हैं उनका अध्ययन करेंगे। हम ये बात जानते हैं कि जो प्रायद्वीपीय भारत के पठारी भाग हैं उनके बीच बीच में छोटी छोटी पहाड़ियाँ पाई जाती हैं और ये पहाड़ियाँ हैं वो ज़्यादातर अवशिष्ट पर्वतों के रूप में हैं। ये ज़्यादातर पहाड़ियाँ हैं वो किसमें है? अवशिष्ट पर्वतों के रूप में है। अवशिष्ट पर्वत क्या होता है कि कोई भी जो पर्वतीय भाग होता है उस पर्वतीय भाग पर अनाच्छादन का कार्य है वो सतत जारी रहता है। अनाच्छादन में हम अपरदन और अपक्षय दोनों को शामिल करते हैं। तो इस अनाच्छादन के कारण ये जो पर्वतीय भाग है वो कटता रहता है और कटकर ये अंततः लास्ट में एक छोटी पहाड़ी के रूप में रह जाता है। तो ये जो इसका शेष भाग होता है उसे क्या कहते हैं? अवशिष्ट पर्वत कहते हैं। उदाहरण के तौर पर हम देखें तो जो आज का अरावली पर्वत है वो एक क्या है? अवशिष्ट पर्वत है। माना यह जाता है कि अरावली की जगह पहले बहुत विशाल पर्वत हुआ करता था और उस विशाल पर्वत के कटाव से आज जो इसका अवशिष्ट रूप है वो आज हमारी अरावली पर्वत श्रेणी है। कुछ जो पर्वत हैं प्रायद्वीप के वो होस्ट पर्वत भी माने जाते हैं। इसमें होस्ट पर्वत की अगर हम बात करें तो आपने बीए फर्स्ट ईयर में फिजिकल ज्योग्राफी में भ्रंश पढ़े होंगे कि कोई भी धरातल है उसमें जब कुछ दरारें पड़ जाती हैं और उन दरारों के बीच का भाग अगर पठार के रूप में ऊपर उठ जाए तो वो क्या कहलाएगा? होस्ट पर्वत कहलाएगा। इसे ब्लॉक पर्वत भी कहते हैं। तो इसका जो सामान्य उदाहरण माना जाता है वो सतपुड़ा श्रेणी को माना जाता है, जो तापी और जो नर्मदा नदी है उनकी भ्रंश घाटियों के बीच में वो पर्वत स्थित है। इससे प्रायद्वीपीय भारत के अगर पर्वतों की हम बात करें तो सबसे पहले हम अरावली श्रेणी की बात करते हैं। हम पिछले साल जो आपका राजस्थान का भूगोल था उसमें विस्तृत रूप से पढ़ चुके हैं अरावली पर्वत को। यहाँ बहुत ही संक्षेप में उसे देखते हैं कि गुजरात के पालनपुर से दिल्ली तक ये अरावली श्रेणी है वो विस्तृत है, लगभग छः सौ बानवे किलोमीटर में, और इसका अधिकांश भाग है वो कहाँ है? राजस्थान में। और राजस्थान का जो सिरोही उदयपुर वाला पार्ट है वो इससे अरावली का सबसे विस्तृत, सबसे चौड़ा और सबसे ऊंचा भाग है। इसका सबसे ऊंचा शिखर आपको पता ही है, गुरु शिखर है, जो राजस्थान के सिरोही ज़िले में स्थित है। अब ये जो श्रेणी है ये स्फटिक और स्फटिक निस्वशिष्ट चट्टानों से बनी है, अर्थात ये ज़्यादातर कायांतरित और आग्नेय चट्टानों से बनी है। तो ये अरावली श्रेणी है। अब अरावली के बाद हम दूसरी जो पर्वत है उसका उसकी बात करें तो वो है विंध्यन श्रेणी। ये गुजरात से बिहार तक लगभग 1200 किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है और ये जो श्रेणी है वो अवसादी चट्टानों से बनी है। अवसादी चट्टानें जलीय निक्षेप के द्वारा बनती हैं, यानी कि जो पुरानी चट्टानें हैं उनके कटाव से नदियों में जमाव होता रहता है और वो जमाव जब परतदार रूप धारण करके चट्टानों का रूप लेता है तो वो कौन सी चट्टानें होती हैं? अवसादी चट्टानें। तो ये जो विंध्यन श्रेणी है वो अवसादी चट्टानों से बनी है, जिसकी औसत ऊंचाई है वो 300 से 600 मीटर तक है, यानी कि ये ज़्यादा ऊंचा भाग नहीं है। इसका जो उत्तरी भाग है वो मंद ढाल वाला है, जबकि इसका दक्षिणी भाग है जो दक्षिणी ढाल है वो अपेक्षाकृत अधिक ढाल रखता है। इसका जो ये जो विंध्यन श्रेणी है ये एक जल विभाजक का कार्य करती है। जल विभाजक आपको पता ही है, कोई ऊंचा भाग जो दोनों तरफ के जल को दो दिशाओं में भेज देता है, तो ये भारत के जल विभाजक का एक मुख्य पार्ट है। विंध्यन श्रेणी की एक और ख़ास विशेषता सांस्कृतिक दृष्टिकोण से हम देखें तो ये भारत को सांस्कृतिक रूप से दो भागों में भी विभाजित करती है। तो अगर ये सामान्य सा सवाल पूछ लिया जाए कि कौन सी पर्वत श्रेणी है जो भारत को दो भागों में बांटती है, तो वो या भारत के बीचों बीच से गुजरती है, तो वो हम ऐसा नहीं है कि ज्योग्राफिकली या जो अक्षांश देशांतर है उसके हिसाब से बीचों बीच से गुजरती है, लेकिन सांस्कृतिक दृष्टिकोण से विंध्यन श्रेणी है वो उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत के मध्यवर्ती भागों से गुजरती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब अगर इसकी बात करें तो विंध्यन विंध्यन जो पर्वत है उसका जो पूर्वी भाग है वो भारनेर और कैमूर के रूप में फैला हुआ है। विंध्यन श्रेणी गंगा नदी और दक्षिणी भारत के अपवाह तंत्रों के मध्य जल विभाजक का कार्य करती है। ये जो अगली श्रेणी है वो है सतपुड़ा श्रेणी। पश्चिम में राजपीपला पहाड़ियों से शुरू होकर महादेव पर्वत होती हुई ये मैकाल श्रेणी तक जाती है। मैकाल श्रेणी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ सीमा के सीमा पर ये फैली हुई है। ये लगभग 900 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है। और सतपुड़ा है वो एक तरह से सात पहाड़ियों का समूह है। वो क्या कहलाता है? सतपुड़ा है। ये सात पहाड़ियों की एक श्रृंखला है। इस जो श्रेणी है, ये सतपुड़ा श्रेणी है, इसके उत्तर में नर्मदा नदी बहती है और इसके दक्षिण में जो तापी नदी है वो नदी बहती है और ये दोनों भ्रंश घाटियों में पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं, इसलिए इसे सामान्यतः होस्ट पर्वत है वो समझा जाता है। ये मान लो सतपुड़ा श्रेणी है और सतपुड़ा के उत्तर में ये नर्मदा नदी है और ये दक्षिण में कौन सी है? तापी नदी है, और ये दोनों अरब सागर में गिरती हैं। तो ये भाग है, ये कौन सा सतपुड़ा श्रेणी है, वो होस्ट पर्वत समझा जाता है, ठीक है। हालाँकि इसमें कई जगह वलन के प्रमाण भी मिलते हैं। तो जियोलॉजिकली अगर देखें तो हम पूरी तरह से ये नहीं कह सकते कि पूरी तरह से ये होस्ट पर्वत ही है, लेकिन फिर भी इसे ज़्यादातर होस्ट पर्वत ही माना जाता है। इसको धूपगढ़ व अमरकंटक हैं, वो इसकी ऊँची चोटियाँ हैं। धूपगढ़ है वो महादेव पहाड़ियों में है, लगभग 1350 मीटर इसकी ऊंचाई है। और मैकाल श्रेणी में अमरकंटक है। अमरकंटक है वो अपने अपकेंद्रीय प्रवाह के लिए, अपकेंद्रीय अपवाह के लिए जानी जाती है। यानी कि जो अमरकंटक है उसके तीन और तीन पहाड़ियाँ निकलती हैं, पश्चिम की ओर नर्मदा नदी और उत्तर की ओर सोन नदी, पूर्व की ओर महानदी। तो ये सतपुड़ा श्रेणी थी। इसमें आपको जो पठारी भाग हैं वो और यहाँ की पहाड़ियाँ हैं वो अच्छे से समझ आ जाएँगी। ये मेवाड़ वाला भाग है, ये अरावली रेंज है, ये मालवा का पठार है, ये यहाँ पर ये विंध्यन पहाड़ियाँ हैं, ये सतपुड़ा है, ये पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, ये मेघालय पठार है, ये छोटा नागपुर पठार हो जाएगा, ये पूरा का पूरा कौन सा दक्कन का पठार जिसको महाराष्ट्र पठार, कर्नाटक और तेलंगाना, ये सारे इसमें शामिल हैं। तो ये आप बुक में भी देख सकते हो और यहाँ भी ये आप देख सकते हो। अब जो नेक्स्ट इसकी पहाड़ी है उसकी अगर हम बात करें तो वो है पश्चिमी घाट। इसको सह्याद्री भी कहते हैं। ये तापी नदी से शुरू होकर कन्याकुमारी तक लगभग 1600 किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है। इसका जो अरब सागर की ओर का भाग है वो बहुत ही तीव्र ढाल रखता है। आपने पिछले वीडियो लेक्चर में देखा होगा कि वहाँ पर लगभग ऐसे इस आकृति में ये जो पश्चिमी घाट था वो खड़ा था। ये ये वाला भाग था, ये अपेक्षाकृत मंद था पूर्वी भाग, और जो इसका पश्चिमी भाग था वो लगभग एक कगार के रूप में खड़ा था। तो ये आपको याद रखना कि इसका जो अरब सागर की ओर वाला भाग है वो लगभग या बिल्कुल खड़ा है, वो कगार के रूप में है। तो ये और इसका जो पूर्वी भाग है वो अपेक्षाकृत क्या है, मंद है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और दूसरी चीज़ ध्यान रखनी है वो ये कि जो पश्चिमी घाट है वो एक मुख्य जल विभाजक है, वो भारत का जो मुख्य जल विभाजक है उसका एक हिस्सा है। इसको हम तीन भागों में बांटकर इसका अध्ययन कर सकते हैं। सबसे पहले इसके उत्तरी भाग की बात करें तो तापी जो नदी की घाटी है उससे लेकर गोवा तक के भाग को हम इसमें शामिल करेंगे। इसमें थाल घाट व भोर घाट है, वो दो मुख्य दर्रे हैं। आपको दर्रों के बारे में भी बताएँगे। उससे पहले अगर हम बात करें तो ये जो पूरा का पूरा पार्ट है तापी नदी से लगभग गोवा तक का जो ये पार्ट है ये उत्तरी सह्याद्री है। यहाँ पर आ, क्या है कि इसका जो पूर्वी भाग है वो हमने क्या पढ़ा था, दक्कन पठार है, और दक्कन पर हमने क्या पढ़ा था, लावा का जमाव पढ़ा था। तो ये जो पश्चिमी घाट का उत्तरी भाग है यहाँ पर भी कुछ कुछ लावा का जमाव है वो पाया जाता है। इसकी ऊंची चोटियों की अगर हम बात करें तो एक तो कलसुबाई है और एक महाबलेश्वर, महाबलेश्वर इसकी ऊंची चोटियां हैं। तो ये महाबलेश्वर है, ये बहुत अच्छा हिल स्टेशन है जहाँ पर बहुत ज़्यादा पर्यटक जाते रहते हैं। इसमें दो दर्रे हैं, थाल घाट व भोर घाट। क्या होता है कि आपको दोनों तरफ से अगर समझाएं तो मान लो ये कोई ऊंचा पर्वतीय भाग है। अब इसमें इस साइड से उस साइड जाने पर आ, ये एक तरह से अवरोध का काम करता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि ये पहाड़ी श्रृंखला है, ये बीच में कुछ क्या है कटी हुई होती है और आ, आगे वापस ये ऊंची उठ जाती है। तो ये जो निचला इसका भाग होगा ये एक तरह से दर्रे का काम करेगा। तो इसमें दो दर्रे हैं, एक थाल घाट और एक भोर घाट। ये बम्बई शहर को पुणे और जो पश्चिम बंगाल वगैरह है वहाँ तक इससे बहुत ज़्यादा परिवहन की जो सुविधाएं हैं वो इन्हीं दर्रों से प्रदान की जाती हैं। अगला जो इसका पार्ट है वो है मध्य सह्याद्री या मध्य पश्चिमी घाट है, वो गोवा से नीलगिरी तक है। ये यहाँ से आप ये समझ लीजिए यहाँ तक ये जो पूरा भाग है ये मध्य जो सह्याद्री है उसका है। ये पूरा का पूरा भाग है वो ग्रेनाइट और निस से बना है, यानी कि आग्नेय और कायांतरित चट्टानों से ये बना हुआ है। यहाँ पर एक चोटी है उसका नाम है कुद्रेमुख, जहाँ पर लोहे का खनन है वो काफ़ी मात्रा में किया जाता है। इसमें एक पहाड़ी है बाबा बुदान की पहाड़ी, उससे वहाँ लोहे की खदान है। तो ये नीलगिरी तक का जो भा, भाग है इसे मध्य सह्याद्री कहते हैं। ये नीलगिरी पहाड़ियाँ हैं, ये भी इसी मध्य सह्याद्री में शामिल हैं। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है उसको दोदा बेटा कहते हैं और इसकी ऊंचाई है इस चोटी की वो है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर और ये दक्षिणी भारत की दूसरी सबसे ऊंची, दक्षिणी भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। एक चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो नीलगिरी वाला भाग है, ए, एक मिनट, ये यहाँ आप देखोगे ये वाला जो भाग है नीलगिरी वाला, ये पश्चिमी घाट और ये पूर्वी घाट, इन दोनों का मिलन स्थल है ये नीलगिरी। तो ये आपको ध्यान रखना है। कई बार सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट ये दोनों कहाँ मिलती हैं, तो ये नीलगिरी की पहाड़ियों पर मिलती हैं। और नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊँची चोटी है वो कौन सी है? दोदाबेटा। ये दक्षिणी भारत की दूसरी सबसे ऊँची चोटी है। अब इसका जो दक्षिणी भाग है पश्चिमी घाट का, वो नीलगिरी से दक्षिण की तरफ फैला हुआ है और ये नीलगिरी से पाल घाट गैप द्वारा क्या है, अलग है। यहाँ आप देखोगे तो ये जो नीलगिरी है और इसके दक्षिण में यहाँ पर आपको पाल घाट मिलेगा। जो मैप आप देखोगे तो यहाँ जो एक तरह से पश्चिमी घाट की निरंतरता है वो ख़त्म हो जाती है, कई दूर तक पहाड़ियाँ नहीं हैं और उसके बाद वापस पहाड़ियाँ शुरू होती हैं, यानी कि एक गैप, एक दर्रा है वो बीच में आता है। और जो केरल का ये जो तटवर्ती इलाका है इसको तमिलनाडु के इन शहरों से मिलाने का काम है वो ये पालघाट दर्रा ही है वो करता है। यहाँ तीन तरफ तीन पहाड़ियाँ हैं वो निकलती हैं इसके दक्षिण भाग में। यहाँ उत्तर में अन्नामुड़ी पहाड़ी है, इसमें आपको ये अन्नामलाई हिल जो है ये आप देखिए ये अन्नामुड़ी है यहाँ पर, और इस अन्नामुड़ी के दक्षिण में कार्डामम पहाड़ियाँ और इसके इस साइड में पूर्व में जो पालनी हिल्स है। तो इस ये जो अन्नामुड़ी है इसके पूर्व में ये पालनी हिल्स होगी और दक्षिण में है ये कार्डामम पहाड़ियाँ हैं। ठीक है, कार्डामम यानी कि इलायची की पहाड़ियाँ। तो जो नीलगिरी है उसके बाद क्या आता है, ये पालघाट दर्रा आता है और पालघाट दर्रे के बाद अन्नामुड़ी है और अन्नामुड़ी के दक्षिण में कार्डामम पहाड़ियाँ हैं और इस अन्नामुड़ी के पूर्व में पालनी पहाड़ियाँ हैं। अब ये जो पालनी पहाड़ियाँ हैं उस पर हिल स्टेशन पाए जाते हैं और जो कार्डामम पहाड़ियाँ हैं वो भारत की दक्षिणतम पहाड़ियाँ हैं। अन्नामुड़ी पर एक चोटी पाई जाती है जिसका नाम है अन्नामलाई। अन्नामुड़ी की एक चोटी है जिसका नाम है अन्नामलाई और इसकी जो ऊंचाई है वो है छब्बीस सौ पचानवे मीटर और ये दक्षिणी भारत की सबसे ऊँची चोटी है। दक्षिणी भारत की, या हम कह दें कि प्रायद्वीपीय भारत की, या हिमालय के अलावा, हिमालय के अलावा ये भारत की सबसे ऊँची चोटी है। हिमालय में बहुत सारी ऊँची चोटियाँ हैं, चाहे वो माउंट एवरेस्ट हो, कंचनजंगा हो, ये सारी, लेकिन हिमालय के अलावा चाहे वो मैदानी भाग हो चाहे वो पठारी भाग हो, उनमें सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? अन्नामलाई। तो ये आपको याद रखना है, सीधे सीधे ये भी कई बार क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है।
अब इसके बाद जो अगला पार्ट है, ये आप यहाँ देख सकते हो कि ये पूरा कौन सा है, उत्तरी वेस्टर्न घाट, ये मध्यवर्ती वेस्टर्न घाट जो हमने पढ़ा है, ये नीलगिरी है, यहाँ पर ये पहाड़ियाँ, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये क्या है, एक ये वाला पार्ट, ये आपको एक गैप नज़र आ रहा है पहाड़ियों के बीच, तो ये क्या है, पाल घाट है। यहाँ पर ये कंफर्म हो जाएगा, ये आपके यहाँ देख सकते हो आप इस चित्र में, यहाँ भी क्या है, पाल घाट है। तो यहाँ से इधर पालनी हिल्स है, ये अन्नामलाई, और दक्षिण में कौन सी है, कार्डमम। तो ये तो दक्षिणी पश्चिमी घाट हो गया, ये मध्यवर्ती पश्चिमी घाट हो गया, ये उत्तरी पश्चिमी घाट हो गया। तो ये आपके क्लियर हो जाएंगे इस चित्र से। अब अगली जो पहाड़ी है वो कौन सी है, पूर्वी घाट। पूर्वी तट के सहारे सहारे, या हम कह सकते हैं बंगाल की खाड़ी के सहारे सहारे उड़ीसा की जो महानदी है उससे तमिलनाडु की वैगई नदी तक ये पहाड़ियाँ हैं वो फैली हुई हैं। अब यहाँ ये ध्यान रखना कि पश्चिमी घाट है वो सतत है और पूर्वी घाट है वो क्या है, विच्छेदित है, वो अलग-अलग पहाड़ियों से मिलकर बना है। यहाँ पर जो नदियाँ आती हैं पश्चिम से, चाहे वो गोदावरी हो, कावेरी हो, कृष्णा हो, इन्होंने इन पहाड़ियों को बहुत हद तक काट दिया है और इनके बीच लंबे लंबे मैदान भी कई जगह, मैदानी घाटियाँ भी कई जगह पाई पाई जाती हैं। ये उड़ीसा की पहाड़ियाँ महेंद्रगिरी, फिर आंध्र प्रदेश में नल्लामाला, वेलिकोंडा, पालकोंडा, इरामाला, ये पहाड़ियाँ हैं कुछ। तमिलनाडु में जावड़ी, सेवराई, पंचमलाई, ये पहाड़ियाँ हैं। तो ये आप कुछ कुछ याद रख लीजिए। और अब हम जानते हैं कि पूर्वी घाट है वो पश्चिमी घाट से कहाँ जाके मिल जाता है, नीलगिरी में। नीलगिरी में ये पश्चिमी घाट से मिल जाता है। तो ये मुख्य मुख्य जो पहाड़ियाँ हैं प्रायद्वीपीय भारत की वो थी। अब प्रायद्वीपीय भारत के महत्व की या प्रायद्वीपीय पठार के महत्व की अगर हम बात करें तो हम जानते हैं कि सबसे ज़्यादा जो खनिज पदार्थ हैं वो इसी भाग में पाए जाते हैं। और इसका जो छोटा नागपुर का पठार है इसे भारत का रूर भी कहा जाता है। यहाँ पर चाहे वो लोहा खनिज हो, चाहे वो मैग्नीज हो, चाहे वो कोबाल्ट हो, चाहे वो सोने सोने की भी कुछ खानें जो भारत में पाई जाती हैं वो भी यहीं हैं। जो कोयला है वो भी यहीं पाया जाता है। ये तो खनिजों के मामले में ये जो प्रायद्वीपीय पठार है वो बहुत ही ज़्यादा समृद्ध है। इसके बाद हम ने पढ़ा था कि जहाँ पर लावा का जमाव हुआ है तो उस लावा के अनाच्छादन से या उस लावा के अपक्षय से जो मिट्टी बनी है वो कौन सी मिट्टी है, काली मिट्टी। और काली मिट्टी किस फसल के लिए जानी जाती है, कपास के लिए। तो ये जो काली मिट्टी है वो कपास की फसल के लिए बेहद उपयोगी है। तो काली मृदा का भी यहाँ पर विस्तार है। इसके अलावा आजकल यहाँ पर गन्ने की फसल है वो भी काफ़ी अच्छी मात्रा में हो रही है।
ये जो भाग है प्रायद्वीपीय पठार का, ये उष्णकटिबंधीय वनों का मुख्य क्षेत्र है। भारत के बहुत ज़्यादा वन यहाँ पर पाए जाते हैं। पश्चिमी घाट है, वो एक हॉट स्पॉट है इस दृष्टिकोण से, वहाँ पर बहुत घने वन पाए जाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो पन बिजली की सुविधाएँ यहाँ पर खूब हैं, क्योंकि हम एक चीज़ देखते हैं कि यहाँ की जो नदियाँ हैं वो कई नदियाँ वो जलप्रपातों का निर्माण भी करती हैं और जलप्रपात हैं वहाँ पर आसानी से पन बिजली की व्यवस्था है, जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है उसकी व्यवस्था आराम से की जा सकती है। यहाँ पर महाबलेश्वरम है, कोडाइकनाल है, ऊटी है, ये बहुत सारी ऐसे हिल स्टेशन हैं जो पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। इसके अलावा यहाँ जो मिट्टियाँ पाई जाती हैं या यहाँ का जो धरातल है वो कई बागाती जो फसलें हैं उनके लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जैसे काजू है या फिर जो कॉफ़ी है, चाय की भी यहाँ पर बागान लगाए जाते हैं, तो उनके लिए ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो ये इसका सामान्य जो महत्व है वो है। तो ये आपका जो प्रायद्वीपीय पठार है उसका पूरा पूरी जानकारी थी। अब आपका एक भू आकृतिक प्रदेश कौन सा बच गया, तटीय भाग जो भारत के हैं, और उसके साथ ही हम जो भारत के द्वीप और द्वीप समूह हैं उनका अध्ययन कर लेंगे।